दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त prabal और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल darshanik bharat में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जो Sankhya Darshan पर हमने purush विचार पढ़ा था उसकी आलोचना पर। यह बहुत ही छोटा सा वीडियो है और लेकिन परीक्षा के दृष्टिकोण से यह बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि purush विचार के साथ उसकी आलोचना आ सकती है, तो हम इसे समझने का प्रयास करेंगे। सीधे सीधे हमें सीधे सीधे इसमें टॉपिक पे आना है ताकि वीडियो जो है छोटा बने। ये आज का मेरा तीसरा वीडियो है इसलिए, ठीक है ना। तो सबसे पहले वो क्या कहते हैं कि Sankhya Darshan में purush की जो सिद्धि की गई है, है ना, या purush की अनेकता जो सिद्ध की गई है वो किस आधार पर की गई है? purush की अनेकता, है ना, अस्तित्व की सिद्धि नहीं, purush की अनेकता की सिद्धि जो की गई है, ये एक्चुअली purush की अनेकता जो है उसका, उसकी आलोचना है ये, ठीक है ना। लेकिन ये purush विचार के साथ जो है आलोचना में काम कर जाएगी, क्योंकि जब आप purush विचार लिखोगे तो purush विचार के साथ उसकी, उसकी अनेकता के विषय में भी आप लिखोगे तो उसमें ये काउंट करके चल जाएगी। इसके साथ purush के अस्तित्व की जो आलोचना है वो जोड़कर इसे आप चला सकते हो, ठीक है। लेकिन जब purush की अनेकता की सिद्धि वाली बात आ जाए तो उसकी आलोचना में तो आप ये पूरा लिखोगे। तो Sankhya दार्शनिक जो है, Samkhya जो है वो ये मानता है कि जन्म, मरण और इंद्रियों के, है ना, कारणात के आधार पर purush की अनेकता को सिद्ध करते हैं। लेकिन वो ये नहीं देखते कि जब ये जन्म, जन्म, मरण और जो इंद्रियां आदि जो हैं वो सब किसके, किससे जुड़े हुए हैं? शरीर से जुड़े हुए हैं, शरीर के धर्म है, ना कि आत्मा या purush के, ठीक है। तो यहाँ पे ये इस तरह से दोषपूर्ण हो जाता है या उनका निष्कर्ष कि जन्म, मरण और इंद्रियों के आधार पर purush की एकता सिद्ध होती है। वे आत्मा के गुण के यदि बात करते, purush के गुण के रूप में यदि इन्हें दिखाते तो बात और थी, लेकिन ये चीजें किससे जुड़ी हुई हैं? आत्मा से जुड़ी ही नहीं है, ये तो शरीर से जुड़ी हुई है, शरीर के धर्म है ये, है ना, इस तरह से। तो ये हो गई हमारी पहली आलोचना। फिर जो purush की बहुत्व की जो धारणा जो है Sankhya दर्शनों, Sankhya Darshan की, वो कर्म नियम के पूरी तरह से विरुद्ध है। क्यों? क्योंकि देखो प्रकृति जो है, वो प्रकृति जो है, प्रकृति में वो बताते हैं कि प्रकृति का तो ये काम है जगत की रचना करना, उसे एक्टिव बताया है, क्रियाशील बताया है, ठीक है। अब ज-, जगत को उत्पन्न करने का कर्म कौन करती है? प्रकृति। purush बताया है निष्क्रिय है, वह भोक्ता मात्र है, यानी वह कुछ करता ही नहीं है, ठीक है। तो कर्म नियम क्या कहता है कि यदि ए ने कोई कर्म किया है अच्छा या बुरा, तो उसका जो प्रतिफल है यानी फल है जो, वो भी ए को ही मिलेगा, ठीक है। ए जो भी कर्म करेगा उसका नाश नहीं होगा। कर्म का नाश हो जाना, किए हुए कर्म का नाश कहलाता है कृत प्र-, प्रणाश।
और बिना किए हुए कर्म का ए को वो कर्म का फल नहीं भोगना पड़ेगा जो उसने नहीं किया है कर्म नियम के आधार पर। कर्म नियम यह कहता है, उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। कर्म नियम यह कहता है कि अच्छे कर्म का फल अच्छा और बुरे कर्म का फल बुरा होता है। कर्म का फल उसे ही प्राप्त होता है जो कर्म करता है, ठीक है, उसको प्राप्त नहीं हो सकता जिसने कर्म नहीं किया। यानी अगर ए ने कर्म किया है तो उसकी सजा यानी उसका फल जो है या उसका पुण्य जो है वो बी को नहीं मिल सकता, है ना, ए को ही मिलेगा, चाहे कुछ भी हो, फल चाहे उसका कुछ भी हो। तो अकृत कर्म भोग यानी जो नहीं किया है उसका उस उसको भोगे, है ना। अब पुरुष ने तो कुछ किया ही नहीं है, ठीक है, तो पुरुष जो है अकृत भोग करता है, अकृत कर्म भोग, सही है। और प्रकृति जो है वो जड़ है और लेकिन कर्म करती है, तो उसका कृत प्रणाश हो जाता है, यानी इससे कर्मों का नाश हो जाता है। तो इस तरह से ये कर्मवाद का जो नैतिक नियम है उसकी आधारभूत संकल्पना को ही ये ठुकरा देता है ये सिद्धांत, है ना, कर्म नियम के पूरी तरह से विरोधी है। और दूसरी तरफ से यदि अगर हम देखते हैं इसको तो पुरुष जो है वो कैसा माना गया है, निष्क्रिय माना गया है। पुरुष निष्क्रिय है तो भाई वो कर्म क्यों करेगा, वो करता क्यों होगा, निष्क्रिय कैसे कर्म कर सकता है? जो निष्क्रिय है वो तो कर्म कर ही नहीं सकता। तो इस प्रकार से भी है, है ना, और कर्म कर नहीं सकता और लेकिन फिर कर्म फल का भोक्ता उसे बना दिया गया है, है ना। यहाँ पर भोक्ता का कार्य करता है, सुख दुख आदि वही तो झेलता है, तो वह भोक्ता नहीं हो सकता फिर, ठीक है ना, तो वह कर्ता नहीं हो सकता निष्क्रिय होने के साथ साथ, ठीक है। तो यहाँ पर भी इसमें थोड़ा ये दोषपूर्ण हो जाता है। अगली बात यह है कि पुरुष को चेतन माना गया है और साथ ही उसे निष्क्रिय मान लिया गया है, जैसे कि पिछले वाले पॉइंट में आपने देखा। अब एक ही चीज चेतन भी होती, चेतन और निष्क्रिय दोनों कहना एक ही एक ही साथ वह दोष दोषपूर्ण है, क्योंकि जो चेतन है वह निश्चित रूप से कुछ ना कुछ क्रिया करेगा, ठीक है। चेतन जीव या चेतन पदार्थ निश्चित रूप से सक्रिय होगा, ठीक है ना। तो यह भी उसकी एक दोषपूर्ण नियम हो जाता है, एक दोषपूर्ण मान्यता हो जाती है, नियम नहीं मान्यता हो जाती है सांख्यों की, कि पुरुष को निष्क्रिय भी माना है और चेतन भी माना है। सांख्यों के अनुसार अयुगपत प्रवृत्ति के कारण पुरुष अनेक माने गए हैं, है ना, कि एक साथ जो लोग हैं वो अलग अलग प्रवृत्तियां धारण करते हैं, शारीरिक और मानसिक प्रवृत्तियां जो हैं उनकी अलग अलग होती हैं, कोई सुखी होते हैं कुछ दुखी होते हैं, है ना। तो इस तरह से पुरुष की अनेकता जो है वो सिद्ध होती है कि पुरुष अनेक हैं। परंतु ये जो प्रवृत्तियां हैं ये या तो शरीर से जुड़ी हुई हैं या मन से, यानी मानसिक हैं, ठीक है। तो ये अलग अलग जो मनोवृत्तियां हैं लोगों की, मानसिक, ये मानसिक स्तर के भेद हैं, भेद के कारण है उनकी, यानी मन के भेद के कारण है, या जो शारीरिक प्रवृत्तियां हैं जैसे कि <clears throat> चलना फिरना आदि जो है वो भी वो भी उनके शरीर से जुड़े हुए हैं। तो ये मनोवृत्तियां और वो शारीरिक प्रवृत्तियां, ये दोनों चीजें शरीर से संबंधित हैं, ना कि पुरुष या आत्मा से। तो इनको आपने आत्मा से जोड़कर देख लिया, यह गलत किया है। तो यहाँ से भी, यहाँ से भी ये जो इनकी मान्यता है वो दोषपूर्ण हो जाती है कि अयुगपत प्रवृत्ति के कारण पुरुष की अनेकता सिद्ध होती है, जबकि ये पुरुष से जुड़े ही नहीं है, ये तो शरीर से जुड़ी हुई चीजें हैं, ठीक है ना। अयुगपत प्रवृत्ति जो है उसका संबंध शरीर से है, ना कि पुरुष या आत्मा से। अब सांख्यों के अनुसार पुरुष जो है वो कैसा है, नित्य है, स्वतंत्र है, शुद्ध चैतन्य और स्वप्रकाशित है, ठीक है। ये स्वप्रकाशित है तभी तो मन बुद्धि आदि को प्रकाशित करता है, जब इसमें ये उसके संपर्क में सानिध्य में जब आते हैं ये तो, है ना। और इसी कारण स्वप्रकाशित ये होता है और ये बुद्धि को प्रकाशित करता है, और बुद्धि जब प्रकाशित होती है तो वह अन्य चीजों को प्रकाशित करती है, तब हमें ज्ञान प्राप्त होता है। तो फिर ये सही नित्य स्वतंत्र और शुद्ध चैतन्य से युक्त इन्होंने एक पुरुष को मान लिया है। अब उसके बाद इन्होंने मोक्ष की अवधारणा भी दी है, यानी कैवल्य की अवधारणा कि आप पुरुष को मोक्ष के लिए प्रयास करना चाहिए। अब ये सोचने की बात है, जो जो पहले ही स्वतंत्र है, ठीक है, जो स्वप्रकाशित है, स्वयं स्वप्रकाशित सबको प्रकाशित करता है, या जो स्वतंत्र है यानी कि जो मुक्त है, वह कैसे बंधन में पड़ सकता है? तो वह बंधन में ही नहीं पड़ सकता पुरुष पहले तो। तो जब बंधन में ही नहीं पड़ सकता तो फिर उसकी मुक्ति की बात ही नहीं आती, और जब मुक्ति की बात नहीं आती तो फिर कैवल्य की अवधारणा निरर्थक हो जाती है, मोक्ष प्राप्ति की अवधारणा, ठीक है। जब कोई बंधन में है ही नहीं तो मोक्ष कौन, मोक्ष किसको चाहिए? वो तो पहले से ही मुक्त और स्वतंत्र है, त्रिविध दुखों से उसका पहले ही छुटकारा हो गया है, उसके स्वभाव के कारण ही, पुरुष के स्वभाव के कारण, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये पांच जो हैं आलोचनाएं और भी संख्या में बढ़ाई जा सकती हैं, और भी आलोचनाएं इसमें से निकाली जा सकती हैं। आप लोग थोड़ा बुक से प्रयास करें, थोड़ा यहाँ से देखें और इसे तैयार करें, अच्छे से तैयार करें, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।